नमस्कार, आरेंड रसोई में आपका स्वागत है, मैं पुजा मिस्रा, मैं आज बनाने जा रही हैं, बहुत ही जपट बनने वाले मायोनीज ब्रेट के सैंडवेच, और आपको मेरी वीडियो पसंद आए, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, मायोनीज के सैंडविच बनाने के लिए हमें चाहिए, ब्रेट हमने बाइट ब्रेट लिए, 8 पीस ब्रेट है, 2 प्याज बारी कटे हुए, 2 टमाटर बारी कटे हुए, 3 चम्मच मायोनीज है, वेज मायोनीज हमारी जे, घी या बटर कुछ भी रे सकते हैं, चली बनाना शूर करते हैं, हम एक बर्तन में प्याज करेंगे, टमाटर, और इसमें करेंगे हम मायोनीज, अब सब को मिलाएंगे अच्छे से, हमने सब कुछ मिला लिया अच्छे से, देखिए, इसमें हमें और कुछ भी नहीं डालना है, अब हम एक ब्रेड लेंगे, और इसक्यो पर हमजे, डालेंगे जो हमने मिला के रखा है, प्याज टमाटर, मायोनीज, और हम दूसरी ब्रेड हम इसक्यो पर ऐसे रख देंगे, देखिए, हम इस तरह से बना करके सभी के रख लेंगे, हमने सभी पीज भर लिए, आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी स्वादेश लगती है, हमने तवे को गैस पर घरम कर लिया है, अब हम तवे पर थोड़ा सा घी लगाएंगे, अब घी अब तक कुछ भी ले सकते हैं, इस पर हम ब्रेड रख देंगे, अब रहे हम लगा देंगे घी सके, अब रहे हम लगा देंगे घी सके, अब खर हम ले खकित्रऽे हैं इए, अब yazाएंगे यए यफान ग्दार है, आप भाऑल W पाद हम ले पुख रहे हम लेक्या देए यदिस कणा सक लेल देखरे थे हमिए और इनको निकान लेंगे, और ऐसी प्रकार हम बागी की ब्रेट भी सेख लेंगे, देखिए हमारी ब्रेट सब सीख गई है, सैंट्विश तयारे बंद करके, अब इनको काट देंगे बीट में से, देखिए, देखिए, तयार है हमारे मायनेज की सैंडविश कितनी आसानी से बंद गई है, और जटपड बंद गई है, जब तयार है हमारा ब्रेट का नास्ता, सुबह के टाइम इसको बनाई है, और बच्चों के टिफिल में रख सकते हैं, बना करके, बहुत ही स्वाधिस्ट होता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है, इसमें ज्यादा चीजों की जरूतनी पड़ती है,